अगला क्या एजेंडा है आपका एजेंडा है एजेंडा साफ है हमारी भयहू स्रीमत्ती रेखाया दो ब्लाग प्रूंग मणियाहू है और मणियाहू के ब्लाग के अंतरगा जितने एक सोच्छा गाउं है हर गाउं मेरा काम चल रहा है हर गाउं में खड़ंजा, इंटरलाकिंग, पुलिया, नाली आईसे तमाम काम जो है हर एक एक गाउं में काम हो रहे हैं और सिर्मती रेखाया दो श्योंग शेत्र के भ्रमन करती हैं और जहां भी समस्या है उस समस्या का आकलन करके और उसका निदान कराने की कोशिस करती हैं और उसमें जितना हमसे बन पड़ता है मैं निश्चित रूप से लगातार विकास खेत लगा रहता हूं और लगा रहूँगा पपू यादव निश्चित रूप से बहुत प्रभावसाली है और चाहते हैं कि छेत्र का विकास जैसे हो रहा है और अधिक हो और मौका मिले और आगे बढ़ने की कोशिस किया जाए और छेत्र का खुसहाली जैसे लोग मेरे साथ छेत्र की खुसहाली के लिए छेत्र के व साथ तमाम जो है कि उनके आयोजन में उनके फंसन में या उनकी गरीबी को देखते हुए कहीं भी कोई आशकता पड़ती है तो पपू यादव निश्चित रूप से लगे रहते हैं जैसे घर ठंडी का मौसम है कंबल का वित्र ले आते हैं और करवाते हैं और नोट किया ज भी यादव को पपू यादव निश्चित रूप से अशिरबाद दिया और इस वर चाहेंगे तो उनका आशिरबाद जैसे मिला है और मिलता रहेगा इस वर आप क्या कहना चाहिए हम तो यही चाहते हैं कि कल जिस्न मने खुशी हाली के साथ अखले सियादो जी का स्वागत किये है पूरी गर्म जोशी के साथ सारे लोगों को ले करके बहुत ही प्रशंचनी काम है ये पूरी जिले में सबसे बड़ा जुरूस निकला और पंद्रह किलोमेटर पैदल चलते हुए मडियाहों की धर्ती पर बिबेकानन बिद्याले पर पहुँच करके राम लिल्या मैदान में समलित हुए उनके आगमन की तैयारी करने लगे हम लोग और श्री अकलेश यादो जी से मैं पुनह बिनम निवेदन के साथ कह रहा हुँ कि अकलेश यादो जी इनके सर पर हांथ रखें इनको टिकर दें मडियाहों की जनता इनके साथ हर काष्ट के लोग जुड़ हुए हैं चाहे जो भी काष्टों ग और छोटी जाती हैं जो भी हैं सब इनको इसने प्यार देती हैं इसलिए सबसे जिला पंचाइस सदस उरे जिले में दूसरे अस्थान पर ये सबसे ज्यादा वोटों से जीते हैं और निर्दल होकर के रेखायादू उनकी बहे हुँ ब्लाक परमुक पजपे मडियाहों की ज़ती पर काविज हुए हैं अच्छे ओटों से लीट किये आधे में अकेले आधे से ज़्यादा वोट पा करके आधे में जो है पाटीक लोग और सब लोग लड़े आधे से ज़्यादा वोट पा करके ये विजय हुई इसलिए मैं पुनह रेखा यादो का और प्रेम नारान यादो बाबा जिला पंचा सदेश हार्दिक स्वागत बंदन अभन्यंदन करते हुए मने श्री अकलेस यादो जी को जो है आशिरवाद लेने का अपेच्छा कर रहा हुँ ठेम नारान यादो जी को आशिरवाद देढ जन्यवाद जो जो साथ ही साथ मैं कल राम ली लाग के मैदान में आदेडीस्री अखुलेस यादो के कारकरम में पहुँचिने के लिए हमारी जनता जो हजारो हजार की संख्या में हमारे साथ चल करके रामली लाव की मैदान में पहुँची 15 किलो मीटर पैदल मैं उनको कोड से धनबाद और आभार प्रकड करता हूँ हीदे की कहराईयों से कि जैसा उन्होंने कल साथ दिया निशित रूप से सरानी और प्रसंसनी और बंदनी है और साथ ही साथ मैं यह कहूँगा कि जैसे लोगों ने स्रीमतीरे खाया तो मेरी भाहिव को मौका दिया है बलाग प्रमुक्चेन करके मैं यह चाहूँगा कि उस पर खारा उतरने का कोशिस करूँ स्वयंग जा करके अस्थली निच्ण करता हूँ कि पहले काम कौन होना चाहिए उस काम को कराया जा रहा है साथी और विकास है तो मैं निशित रूप से दिन रात लगा हूँ पिछेत का विकास हो और मेरी बलाग मणिया हूँ आप तक रेकार्ड रहा है जब से बलाग मणिया हूँ ने प्रमुक का चुना हुआ हर बार जनता ने बैकवड कोटे से ही चैन किया है और यादो का ही चैन हुआ है आप तक रेकार्ड रहा है एक बार यस्षी सीट रही तो यसी शीट में स्री राजभादु सरोज हुए है बाकी यह महान जनता मणियाहु की बैकवड का ही ध्यान देकर के यादव को चुनाव में जिताने का काम किया है और छेत्र का विकास हो यही हमारी जो है कि पूरी रूप से छेत्र का विकास कैसे हो मेरा छेतर कैसे अगड़ी हो मेरे जनपत में मणियाहों की भूम क्या बढ़ चड़के रहे यह दिखाई देग मणियाहों की बलाग प्रमुखर के खाया दो कि नित्त में निशित रूप से छेतर मणियाहों का विकास हुआ है इनहीं बातों के साथ मैं पुनः सब को वहाँ पर पहुचने वाले मणियाहों की धर्ती पर राम लिला के मैदान में सब को सारे जन्मानस को पुरूस महिलाएं, माताएं, बहने गरीब, अमीर निर्धन सारे लोगों को मैंने देखा सब को कोट से पढ़ाप करते हुए सब को धन्माद देते हुए और सब का आसिरबाद लेते हुए अपनी बाणी को विराम देता हूँ और चाहूँगा इन सब का आसिरबाद मानिस्री अखलेस यादव को मिले और जूठी फासिरबादी सरकार का पतन हो आप देखा ठंडी के मौसम में ये भाज़पा की सरकार ठंडी के मौसम में उन्हें पसीना छूट रहा है आलडी अखले स्यादों के कारक्रम से उनका पसीना छूट रहा है उल जयूल बाते कर रहे हैं बेश सुरई बाते कर रहे हैं जिसका कोई बेशन हो तो जूटे जूटे अपाखंड करने वाले लोगों का इस जनता में कहीं अस्थान नहीं है न कभी रहा है न रहेगा इन्हीं बातों के साथ मैं अपने राष्टी नेता को पडाम करते हुए हिदे की घहराईयों से धनबाद देते हुए कि कि उन्होंने किसी चीज का परवाहन करते हुए और इस महान जनता के बीच में बस द्वारा भरवण कर रहे हैं छेत का विकास के बारे में सोच रहे हैं चैन कर रहे हैं देख रहे हैं नोट कर रहे हैं कि काउन साथ छेतर पिछड़ा है कवन सा छेतर कैसा है और नेता यहां का कैसा है कवन चल रहा है कवन नहीं चल रहा है इन सारी बातों का वो घ्यान कर रहे हैं ध्यन कर रहे हैं इसलिए मैं हिदे की घहराईयों से उन्हें धनबाद देते हुए अभिरंदन बंदन प्राम करते हुए अपनी बात को समाप करता हूँ जै हिंद जै अखलिस जै मुलाएं